हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jagvinder है। Vim text editor के basic editing सीरीज की इस वीडियो में हम जानते हैं कि vim text editor में हम रिप्लेस फंक्शंस कैसे परफॉर्म करते हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि vim text editor में ओपन फाइल में हम करेक्टर्स को कैसे रिप्लेस करते हैं। अगर हम अपने vim text editor में ओपन फाइल में करेक्टर्स को रिप्लेस करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें सबसे पहले कमांड मोड में जाना पड़ेगा और उसके बाद उस करेक्टर के ऊपर कर्सर को प्लेस करना पड़ेगा जिसे हम रिप्लेस करना चाहते हैं। उसके बाद हमें आर टाइप करना है और आर टाइप करने के बाद हमें वो करेक्टर टाइप करना है जिसे आप रिप्लेस करना चाहते हैं। और ऐसा करते ही नया करेक्टर आपकी फाइल में अपीयर हो जाएगा और आप फाइल को एडिट कर लेंगे इन द कमांड मोड, यानी कि इस काम को करने के लिए आपको इंसर्ट मोड में जाने की जरूरत नहीं है। तो चलिए अपने vim text editor के ऊपर जाकर इस एक्टिविटी को परफॉर्म करें। तो देखिए मैं अपने vim text editor में आ गया और यहाँ पे हमने एक फाइल ओपन की हुई है। अब इस फाइल में हम किसी भी करेक्टर को अगर हम रिप्लेस करना चाहते हैं, मान लीजिए ये जो H है कैपिटल में या अपर केस में, इसको हम लोअर केस में करना चाहते हैं, तो मैं अपने कर्सर को इस H के ऊपर मूव करूंगा और यहाँ पहुंच के मैं R press करता हूँ और उसके बाद वो करेक्टर टाइप करता हूँ जिसे मैं इस कैपिटल H की जगह पे लिखना चाहता हूँ। तो हम इस कैपिटल H को स्मॉल h से रिप्लेस करना चाहते हैं, तो मैंने h लोअर केस में एंटर किया, तो देखिए ये यहाँ पे रिप्लेस हो गया है। तो देखिए रिप्लेसमेंट हमने इंसर्ट मोड में नहीं की है, या इस रिप्लेसमेंट के लिए, इस एडिटिंग के लिए मुझे इंसर्ट मोड में नहीं जाना पड़ा है और ये सारा का सारा काम मैंने परफॉर्म किया इन कमांड मोड। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि हम vim text editor में करेक्टर्स को कैसे रिप्लेस कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.